हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Prabhash Mishra पर। दोस्तों, इस साल जून के महीने में दरभंगा जंक्शन पे सिकंदराबाद एक्सप्रेस में ब्लास्ट हुआ था। उसके बाद इस घटना की जांच को एनआईए को सौंपा गया और दोस्तों एनआईए ने जब इस पे जांच की तो इसमें पता चला कि इस ट्रेन को उड़ाने की साजिश थी और इसका जो लिंक था वो पाकिस्तान से था। और दोस्तों वो जो मुकदमा है वो अभी भी एनआईए की पटना सेशन कोर्ट में चल रहा है। लेकिन दोस्तों कल के दिन फिर एक बार ब्लास्ट हुआ है बिहार के एक बड़े रेलवे स्टेशन पे। और दोस्तों यहाँ पे सबसे बुरी बात यह है कि इस ब्लास्ट में एक लोगों को एक लोग को अपनी जान भी गंवानी पड़ी। दोस्तों किस रेलवे स्टेशन पे ये ब्लास्ट हुआ, कैसे ये ब्लास्ट हुआ और उसके बाद यहाँ पे हमारी जो स्थानीय पुलिस के साथ साथ रेल पुलिस क्या कर रही है, इसी बारे में बात करेंगे पूरी डिटेल के साथ। दोस्तों इससे पहले वीडियोस करूँ मेरा आपसे आग्रह, यदि भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय भी जरूर बताएं। और कोई भी शिकायत आपका है तो आप इंस्टाग्राम पे जा सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलो दोस्तों अपने वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यदि हम कल हुई इस घटना की बात करें तो ये हुई है बिहार के नाथनगर रेलवे स्टेशन के पास में। नाथनगर भागलपुर रेलवे स्टेशन के पास में ही पड़ता है। दोस्तों होता यूँ है कि कल सुबह में एक कचरा बीनने वाला व्यक्ति होता है जो कि नाथनगर रेलवे स्टेशन के आउटर पे कचरा बिन रहा होता है। उसे रेलवे पटरियों के पास में एक झोला दिखाई देता है। दोस्तों जैसे ही वो उस झोले को खोलता है वहाँ पे एक बड़ा ब्लास्ट होता है और दोस्तों जो व्यक्ति उसे खोल रहा था उसकी वहीं पे इंस्टेंट मौत हो जाती है। दोस्तों जैसे ही यह हादसा होता है आसपास के लोग तुरंत दौड़ते हैं। नाथनगर रेलवे स्टेशन से रेलवे कर्मचारियों की एक टीम भी पहुंचती है और साथ ही साथ स्थानीय पुलिस के साथ साथ भागलपुर रेलवे स्टेशन को इसकी सूचना दी जाती है, जहां से पूरी की पूरी जो पुलिस की टीम रहती है वो वहाँ पे पहुंचती है और छानबीन चालू की जाती है। दोस्तों छानबीन के दौरान यहाँ पे कुछ भी पता नहीं चलता है, मात्र एक चीज़ पता चलती है कि यहाँ पे विस्फोटक था जिस कारण से यहाँ पे ब्लास्ट हुआ है और एक लोग को अपनी जान गंवानी पड़ी है। दोस्तों इस मामले की जो जांच है वो अभी भी चल रही है। इस बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों इतना ही, मिलेंगे फिर वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।